साथियो जैहिन मैं डॉक्टर संग्राम पाटिल इंगलेंड से बात कर रहा हूँ साथियो पस्चीमी देशों में जो नागरिक है यहां के जो इंडिया के बारे में दिल्चस्पी रखते हैं जिनको वहा की जो अब करोना की नियूज है उसके बारे में पता है और चिंता भी है तो हम उनके साथ काम करते हैं तो ऐसे ही एक बात छिड़ गई और हमारा डिसकेशन शुरू हुआ तो हमारे जो यहां के जो कलिक्स है वो पूछ रहे थे कि भई आपके जो देश के प्राइम मिनिस्टर है आपकी सरकार है उन्होंने करोना के माहुल में इतना बड़ा गैदरिंग ले लिया इलेक्शन्स में गुमे यह हम सब अब टीवी पर देख रहे है तो यह कुछ अच्छी बात नहीं है और वहाँ पर इतना वैक्सिन बन रहा है तो लोगों को वैक्सिन क्यों नहीं दिया गया आप तक तो हमने कहा कि भई वैक्सिन तो था लेकिन हमारे देश ने वैक्सिन दूसरे देशों को भेज दिया तो वो बोले कि क्यू भई ऐसे कोरोना के माहौल में क्यू पैसा कमाना चाहते है तुमारे देश के लोग अपने लोगों को वैक्सिन देना चाहिए तो मैंने उनको बताया कि भई यह पैसे कमाने के लिए निये ऐसे फुकट में दे दिया वैक्सिन इन लोगों को और ऐसे देशों को दिया जहाँ पर देने की जुरत भी नहीं थी, वहाँ पर कोरोना इतना ज़्यादा पहला भी नहीं था, लोग मर भी नहीं रहे थे, फिर भी उनको दे दिया और फ्री में दे दिया, तो उनको ये बात मतलब अक्सेप्ट नहीं हुई, वो बोले कि फ्री म क्यों कोई किसी को वैक्सिन दे देगा, जब अपने देश में लोगों को अब तक वैक्सिन नहीं मिला है, तो दूसरे लोगों को फ्री में क्यों बाटेंगे, तो कम से कम हमारे लोगों को भी फ्री मिल रहा है क्या हूँ, तो मैंने उनको बोला कि नहीं हमारे लोगों को ढ 200 रुपए लगा कर चार्ज लगा कर और वो भी अब बढ़ने वाला है ऐसे चार्ज लगा कर वैक्सिन दिया जा रहा है जो भी प्राइवेट में जो दिया जाएगा वो तो उनको ये बात बहुत इसका ताजूब लगा साती हो कि कोई देश में अपने देश में जब कोरोना कंट्रोल में नहीं आ रहा है सेकंड वेव आने वाली है ये सब दुनिया से पता चल रहा है अपने लोगों को वैक्सिन फ्री में लगाने के बजाए कोई दूसरे देशों को फ्री में वैक्सिन कैसे बेच सकता है ये इन लोगों को बहुत शॉकिंग लगा और ये बात स्ट्रॉंग लिडर आया है वो करप्शन के खिलाफ है उसने नोट बैन कर दिया है नोट बंदी कर दिया है और वो बहुत अच्छा है और वो ऐसा डेडिकेटर है और यहाँ पर जब आते है वो तो उनके लिए ये जो इवेंट मैनेजमेंट कंपनीज होती है इस्पेशली लोगों में बहुत बड़ा एक अलग सा अलग सी प्रतिक्रिया आ रही है कि ये कैसे हो गया इंडिया ने वैक्सिन प्रोडक्शन की इतनी मशिनरी होते हुए भी आज इंडिया के पास वैक्सिन क्यों नहीं है और अगर उनके पास खुद के पास वैक्सिन कम होने वाला था तो उन्होंने दूसरे ऐसे देशों को क्यों वैक्सिन बेज दिया जहापर करोना से कुछ लोग मरने की मतलब बड़ी बात ही नहीं है वहापर करोना की कोई समस्या ही नहीं है ऐसे इतने देशों को फ्री में क्यों दे दिया तो सातियों यही बात हमारे यहापर हमारे कुछ नागरिक उठा रहे हैं, वो कुछ पोस्टर्स लगा रहे हैं और उनको मोदी जी की पुलिस, दिल्ली की पुलिस जो मोदी के अंडर है, वो गिरपतार कर रही है, उन पर फायर कर रही है, तो ये बहुत जायज सवाल है सातियों, और ये हमारी सरकार को हमें पूछना ही चाहि करते हैं, या नहीं भी करते हैं उनकी पार्टी को, तो भी एज इंडियन सिटीजन ये हमारा जायज अधिकार है, कंस्टिटूशनल राइट है, कि हम सरकार से सवाल करें, सरकार को कटगरे में खड़े करें और पूछे कि उन्होंने वैक्सिन आविलेबिलिटी क्यों नहीं की रिस्पॉंसिबिलिटी है, और उन्होंने जिस तरीके से इसको मिसांडल किया है, वैक्सिन आविलेबल नहीं किया है, ऑक्सिजन और जो बाकी सारी चीज़े लगती है, ये आविलेबल नहीं किया है, जैसे दुनिया के सारे राष्टों ने, सारे प्रगत राष्टों न इस हालात में सवार करना इस पर्फेक्ली फैर तो इस सवाल को अगर मोदी जी इसके हमारे आवाज दबाना चाहते है तो ये बिल्कुल गलत है हमें सवाल उठाते रहना चाहिए और मोदी को और इस सरकार को सवाल करते रहना चाहिए जैहें साथियो